दोस्तों, कैसे सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। जिद पर अड़ी hema Malini, नहीं करने दिया था धर्मेंद्र को जीनत अमान संग रोमांस, फूल गए थे मेकर्स के हाथ पांव। hema Malini और धर्मेंद्र ने करीब 30 फिल्मों में एक साथ काम किया है। इस कपल ने 1980 में शादी की थी। 44 साल की ये कपल अपनी शानदार केमिस्ट्री की वजह से खबरों में हमेशा रहता है। बता दें कि जिस साल कपल की शादी होनी हुई थी, उसी साल उनकी एक फिल्म आई थी, जिसमें इनके अलावा जीनत अमान भी थी। कहा जाता है कि उस फिल्म में जीनत धर्मेंद्र के अपोजिट काम करने वाली थी, लेकिन hema Malini ने उनकी मकसद को पूरा नहीं होने दिया। धर्मेंद्र ने यूं तो सत्तर और अस्सी के दशक की सभी बड़ी हीरोइनों संग पर्दे पर रोमांस किया है। हालांकि उनकी जोड़ी ज़्यादातर hema Malini के साथ काफ़ी पसंद भी की गई है। दोनों ने अपने फिल्मी करियर में करीब तीस फिल्मों में एक साथ काम किया, जिसमें जिसमें से ज़्यादातर फिल्में बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। Bollywood की हिट मशीन रही इस जोड़ी एक फिल्म साल 1980 में आई थी। फिल्म को उमेश मेहरा और लतीफ़ फैजीएफ ने मिलकर निर्देशित किया था। फिल्म की कहानी अरेबियन नाइट्स की कहानी पर आधारित थी। उस फिल्म का ना, नाम था अली बाबा और चालीस चोर। इस फिल्म में धर्मेंद्र, hema Malini के अलावा जीनत अमान भी थी। अली बाबा और चालीस चोर साल 1980 की एक हिट थी। इस फिल्म को मेकर्स ने एक दशमलव साठ में बनाया था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार फिल्म ने भारतीय बॉक्स ऑफिस पर 16 करोड़ और पूरे विश्व में 22 करोड़ रुपए की कमाई की थी। आईएमबीडी की रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म लगातार 25 हफ्तों तक थिएटर में चली थी और सिल्वर जुबली हिट साबित भी हुई थी। बताया जाता है कि इस फिल्म के करीब 2.10 करोड़ केवल भारत में ही बिके थे। इसके साथ ही सोवियत यूनियन में करीब 5.28 करोड़ टिकट बिके थे। यानी इस फिल्म के ने दुनिया भर में करीब 7.40 करोड़ टिकट बिके थे। बता दें कि यह फिल्म धर्मेंद्र हेमा की जोड़ी की सत्तरवीं फिल्म थी, जो बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। कहा जाता है कि इस फिल्म को जीनत अमान ने सिर्फ डायरेक्टर उमेश मेहरा की वजह से किया था। वहीं उन्होंने फिल्म में अपने रोल के लिए समझौता भी किया था कि रिपोर्ट्स के अनुसार इस फिल्म में Zeenat Aman second lead role नहीं करना चाहती थी। वह पहले धर्मेंद्र के अपोजिट लीड रोल में कास्ट की गई थी। बाद में इस फिल्म में जीनत को hema Malini ने रिप्लेस कर धर्मेंद्र संग रोमांस किया। hema Malini फिल्म भी इन्हीं शर्तों पर की थी कि वे फिल्म में धर्मेंद्र के अपोजिट काम करेंगी। बताया जाता है कि जीनत के रोल के लिए पहले मेकर्स ने एक्ट्रेस रीना रॉय को अप्रोच किया था, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को करने से मना कर दिया था। रीना रॉय के मना करने के बाद जीनत ने डायरेक्टर संग अपनी दोस्ती की वजह से यह फिल्म की थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye. आपका दिन शुभ हो।